एक गोली चली तो वो सोची कि टायर गाड़ी का टायर वायर पंचर हो गया होगा। जब दूसरी गोली लगी तो भाई मेरा चिल्लाया बचाओ। तो तब वो दौड़ी। तब तक तो दो तीन गोली लग चुकी थी।
बताइए किस दिन ले रखाएँगी? इनका भाई नहीं निकलेगा घर से, बेटा नहीं निकलेगा कि ये नहीं निकलेंगी, कि इनकी बेटी नहीं निकलेंगी। इनके कोई है अब के देखेगा इसकी ज़िम्मेदारी? हमारे पिताजी तो सद हो गए हैं। कोई देखभाल करने वाला है ये औरतें?
हमारे बच्चा को उठाए ले गए हमार केहू कुछ करे वरे ना। पुतहू हमार सहारा केहू न दे। हमार केहू सुनत उनत ना बच्चा आए आए घर घेर लिया थे मारे लागत है। अब वहीं काल पुलिस मार मार के उठाए ले गए हमारे बच्चा का।
शासन प्रशासन के तमाम प्रयासों के बाद भी हमारे देश में घटनाएँ रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। आए दिन लोगों लोगों को गोलियों से भूना जा रहा है। ऐसे में इस वक्त हम मौजूद हैं सुल्तानपुर के अशरफपुर गांव में। यहाँ पर एक प्रधान पद के दावेदार जिनका नाम बताया जा रहा है इक्षानाथ यादव, उनको बीती रात बीते सुबह भोर में उनको गोलियों से भून दिया जाता है। उन्हीं के घर पे मौजूद हैं। आखिर ऐसी क्या वजह थी कि उनको गोलियों से भून दिया जाता है? जो आरोप बताया जा रहा है घर वालों का, ज़मीनी विवाद और चुनावी रंजिश बताया जा रहा है। ये उनके परिवार हैं। आज ही उनके शरीर का अंतिम संस्कार किया गया है। यहाँ पे काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनके गांव के लोग भी मौजूद हैं। इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर ऐसी क्या बात हुई कि उनकी इस तरीके से निर्मम हत्या की जाती है। आप उनकी बहन हैं? आइए आगे आइए थोड़ा से।
ये भी उनकी बहन है। भाई के हमारे जाने पर शौचालय अरविंद ने बताया है फ़ोन करके, जो लोग आए थे मारने को उन्हीं ने बताया है।
हम्म हम्म
दुकान रखा था समोसा का यही बगल पर, तो यही सड़क पे बा समोसा की दुकान,
हम्म।
सारा सूचना वही दिए हैं।
वही सूचना देते थे।
आखिर क्या ऐसी क्या बात हुई? आप लोग आरोप किसके ऊपर लगा रहे हैं? किसके ऊपर शक आप लोग का जा रहा है?
राम अचल है जैस ज़मीन के बारे में हमार उनका चलता है मुकदमा बीसन पच्चीसन साल से।
हम्म
ओकरे बाद एक बार प्रधानी खड़ा भए तो प्रधानी के जीते ना बंद हो गए रहे हमारे हियाँ।
हम्म
तो ओकरे बाद जो ना है जीते ना, फिर अब की तैयारी में रहे है, गाँव वाले खूब सपोर्ट में रहे उनके, यही मारे का कहा थी उनका मार डाए प्रधान प्रधान और रामाचल मिलके।
हम्म। ये देखिए जो खबरें चल रही हैं कि ज़मीनी विवाद और ये चुनावी रंजिश बताई जा रही है, तो इसमें दोनों शामिल है या कोई ज़मीनी विवाद जो बताया जा रहा है आप लोगों का, कैसा वो मामला है?
ये बाघ का भी मामला है। इस बाघ का भी मामला है। इसमें है तीन हिस्सा और चार हिस्सा मांगते हैं।
जो नाने से भाव हुए का।
हम सब देखे हैं तो हम सर पहले आधार का और फ़ोटो का नियम नहीं था।
हाँ बताइए बताइए आप ही बताइए।
पिताजी हमारे दो थे विजय बहादुर जगत बहादुर। उनने बैनामा लिखाया पार्वती यादव का। बारह बीघा ज़मीन बैनामा करवाई गई। खारी दाखिल न होने के कारण इसने नेकपाल को अपनी तरफ़ कर लिया। उदयराज कौन है ददरे के हैं। ओकरे बाद ये अंगूठा अपनी चाची का धरवा करके खारी दाखिल अपने नाम करवा लिया। ज़बरदस्ती फिर ओकरे बाद खारी दाखिल होने के कारण इसने सारी ज़मीन हमारी बो लिया। कोई हमारे वहाँ गया नहीं। आज तलक ले ज़मीन को कब्जा उसके पास है, मेरे भाई को हत्या कर दी गई।
कौन ज़मीन बोता है आपका?
रामचल यादव।
उन्हीं के ऊपर आप लोग आरोप लगाए हैं?
हाँ बिल्कुल आरोप लगाए हैं। उसने बोला था उसकी औरत ने एक एक आदमी को हम बिनवा लेंगे, रहने नहीं देंगे। इस औरत से बोला था कि तुम्हारे भाई को जिस दिन अपने देवर को बचा नहीं पाती हो, बचाते रहिए, हम एक दिन उठवा लेंगे, उठवा ले गई।
इसके अलावा किसी और कभी मारपीट हुई थी?
मारपीट जनवरी में बीस बीस जनवरी को घर बन रहा है मेरे भाई का, उसके दादा के लड़कों को जिसका मारा है। फिर उस भे घर उसका इधर है, बनने नहीं दिया। फिर वहाँ पर आकर उस कब्जा कर रहे हैं, ज़मीन हमारी इधर है, उनकी ज़मीन उधर है। ये लोग जब दौड़े कि इधर नहीं हम बनाने देंगे तो इन लोगों को हमारे चाचा जी, छोट चाचा भी जिंदे हैं, उनको भी कालर पकड़ के मारने लगे वे लोग। जब इधर से हमारे भाई लोग दौड़ने मारे, उनको भी मारे, वो वो भी इनको जो कुछ मारा, ओकरे बाद वो सब घर ले लिहिन। रिपोर्ट होता है, थाने में लिखा जाता है तो इनकी सुनवाई नहीं होती। बीच बीच ये हमारे भाइयों लोगों को मारते रहते हैं। अभी पाँच साल एक भाई के ऊपर हमारे कट्टर धर दिया गया, इसको कौन देखेगा? एक मेरा भाई देखने वाला था, आज उसको निकाल ले गए। आज अब होशियार आदमी इस घर में नहीं है, इसकी देखभाल कौन करेगा?
कितने भाई थे वो लोग?
वो भाई दो चाचा के हैं, दो दादा के हैं और हमारे परिवार और सौ घर हैं।
नहीं नहीं जो जिनको मारे हैं गोली वो कितने भाई?
हाँ दो भाई हैं।
कमाने लिए कमाने लायक हैं दूसरा भाई?
नहीं, कमाने वाले नहीं हैं, वो सबसे छोटे हैं, वो का क्या कमाएँगे? जिम्मेदार आदमी तो चला गया मेरा।
अच्छा इनकी शादी उदी हुई थी?
नहीं, शादी अभी नहीं हुई, अभी मैं लड़की परी है, उसने कहा कि पहले लड़कियों की शादी करके तो अपनी शादी करूँगा मैं।
अच्छा इसमें प्रधान जो आपके वर्तमान प्रधान है यहाँ के इस वक्त उनका भी कुछ इसमें रोल है आप लोग उनके ऊपर भी
उसमें ये पर प्रधान को और कौन है रामाचल यादव का संबंध है कुछ रिश्तेदारी का, तो वो उनकी तरफ़ में रहते हैं, इनकी तरफ़ से खिलाफत थी प्रधान से, इसलिए इनको जान से ख़त्म करवा दिया दोनों मिल करके।
और आदमी हैं उनको ढूंढा जाए।
अच्छा इस जो बताया जा रहा सुबह में उनको मारी गई थी गोली क्या करने गए थे वहाँ पे?
वहाँ पर लेटरिन गए थे। लेटरिन गए थे और यहाँ से जासूस लगा था दोनों तरफ़ से आदमी लगे थे। वो जो भागने चाहा तो मेरा भाई भागने नहीं पाया दोनों तरफ़ से आदमी घेर लिया।
वो अकेला था और वो तीन लोग थे।
अच्छा इससे पहले कभी किसी प्रकार का हमला उनके ऊपर हुआ हो?
हमला बहुत बार हुआ है जब जानकारी होती थी तो उनको घर में लाकर बंद कर दिया जाता था। उस दिन हमको लोगों को इनको जानकारी नहीं थी मैं तो सब अपने लोग बहना जिनकी शादी हुई थी वो तो अपने घर थी। बताइए किस दिन ले रखाएँगी इनका भाई नहीं निकलेगा घर से बेटा नहीं निकलेगा कि ये नहीं निकलेंगी कि इनकी बेटी नहीं निकलेंगी। इनके कोई है अब के देखेगा इसकी ज़िम्मेदारी? हमारे पिताजी तो सद हो गए हैं। कोई देखभाल करने वाला है ये औरतें क्या करेंगी अब?
क्या प्रशासन क्या कह रही है?
प्रशासन से हम अब क्या हम बताएँ कि क्या कर रही है?
प्रशासन क्या करेगी? पैसे दे रहे हैं प्रशासन तो पैसे दे रहे हैं उनको। प्रशासन तो पैसा पा रही है उनको क्या है?
आप उनकी बहन हैं?
जी।
हाँ।
कितनी बहन है?
हम चार बहनें हैं।
चार बहन हैं आप लोग।
जी।
कब आप लोगों को पता चला कि उनको ऐसे मार दिया गया?
गुहार लगी थी तुरंत में लोग गाँव के आदमी हमारे जिस घर घर के आदमी सब दौड़े गए तो गोली मार के गिरा दिया गया था।
तो वहाँ पे घर है जहाँ वो बाथरूम गए लेटरिन गए थे करने वहाँ पास में घर है। तो वो ले जब दो गोली एक गोली चली तो वो सोची कि टायर गाड़ी का टायर वायर पंचर हो गया होगा। जब दूसरी गोली लगी तो भाई मेरा चिल्लाया बचाओ। तो तब वो दौड़ी। तब तक तो दो तीन गोली लग चुकी थी। वो जब तक चिल्लाए तब तक वो भाग चुके थे।
अच्छा ये घटना बुधवार की सुबह की है भोर की बताई जा रही है। क्या प्रशासन
पौने पाँच बजे पौने पाँच बजे।
प्रशासन किसी को गिरफ्तारी किया है किसी का? एफ आई आर आप लोगों ने इन्हीं लोगों के ऊपर किया है मुकदमा दर्ज करवाया है?
हमको तो मालूम नहीं हमारे आदमी तो है ही नहीं है।
सर हम तो अभी आए हैं सब बोल रहे हैं रामाचल को ले गए हैं और प्रधान को ले गए हैं उनको बेटे को ले गए हैं।
गिरफ्तारी हुई है।
उनको नहीं ले गए?
हमको मालूम नहीं है सर। हमारे जो लोग थे वो सब चले गए थे कोर्ट वहाँ कोर्ट वहाँ पर चील घर। और जो और भाई लोग थे वो भाई लोग हमारे जो ना शहर विदेश में थे एक भाई हमारा आटा भी नहीं संस्कार करवा दिया गया। ये बराबर का नहीं जो पुलिस बैठी थी इसको तो लगी थी कि काम इसका हो जाए मैं चले जाएँ। कल भी मार मार के लहास उठा ले गए।
अच्छा क्या थोड़ा सा चुप आप लोग थोड़ा चुप रहिए ना। थोड़ा चुप रहिए। क्या क्या करते थे वो लोग?
कौन?
इक्षानाथ यादव।
कुछ नहीं करते थे सर क्या करते थे? बस डेयरी खोल रखे थे कुछ नहीं करते थे। बस यही है कि थोड़ा भगवान ने दिमाग दिया था उनको। प्रधान के पास जाते थे कॉलोनी के लिए सब कुछ करने के लिए तो वो नहीं करते थे। तो ये कर देते थे तो इनके पास सारे लोग गाँव के आते थे।
अच्छा यानी लोगों की मदद करते थे।
हाँ मदद करते थे वो। इसीलिए तो मार दिए उनको।
अच्छा प्रधानी भी लड़े थे?
हाँ लड़े थे। हो गया ना चार पाँच साल लड़े थे तो दो महीने के लिए मतलब जेल करवा दिया उनको। वो नहीं रहेंगे तो जीतेंगे ही नहीं तो जीते ही नहीं। अब प्रधानी डेढ़ साल रह गई। अब लड़ने का वो मतलब सोच रहे थे गाँव वाले सपोर्ट कर रहे थे तो इसलिए मरवा दिया।
इस बार भी लड़ना चाहते थे क्या?
हाँ हाँ जी।
और गांव वाले बता रहे हैं काफ़ी सपोर्ट था गांव वालों का।
हाँ।
हाँ गाँव वालों का सपोर्ट था।
ये भी तो गाँव वाले का सपोर्ट करते थे, वो नहीं कॉलोनी सबका कागज़ वो करते थे, ये भरते थे ना सबका। ये मदद करते थे, इसलिए मरवा दिए।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी कहते हैं कि जितने भी अपराधी हैं उनको गोली मार दिया जाता है, उनके घर पे बुलडोजर चलता है।
हाँ मार दीन जाए सर, मार दीन जाए।
क्या चाहते हैं आप लोग?
हाँ मार दीन जाए सर, सब सबका मार दें। चलवा दो बुलडोज़र।
बुलडोजर चलवा दीन जाए।
चलवा दो, मैं तो यही कहूँगी, हमारे भाई को न्याय मिलना चाहिए बस।
बच्चा हमार बच्चा हमार केहू कुछ करे ना। हमार गरीब
हमारी दो दो बहनें हैं, हमारे घर में कोई कमाने वाला नहीं है, इनका कौन करेगा?
केहू कुछ करे वरे ना बच्चा।
तो वही अकेले थे,
जी अकेले हैं, दो भाई थे, अब वो तो चले गए, वही करने वाले, एक तो छोटा है, वो तो अभी न कमाने गया है, कहीं नहीं गया, घर ही में रहता है।
बच्ची केहू न करे। हाँ हमार केहू न करे।
यानी पूरे घर की जिम्मेदारी उन्हीं के ऊपर थी।
हाँ यही ले करते थे।
अभी फिर कैसे आप लोगों का आगे फिर चलेगा काम धंधा?
हमार केहू न
क्या चलेगा, अब आप ही देख लो, कोई नहीं है, कोई नहीं है, पिता भी नहीं है, घर में कोई नहीं है, वही हमारा भाई है बस, वही था, वो भी चला गया।
पिता भी नहीं है आपके। देखिए चार बहन हैं,
हम योगी बाबा से कहते हैं वो हमें न्याय दें बस, उनके हम इतना आप कर रहे हैं, उनके तक का बात पहुंचेगी कि नहीं पहुंचेगी?
हमको न्याय
बस कर अब ना बताओ।
पहुँचेगी
क्यों ना बताएं?
अब हो गए सब।
बताएँगे ना।
वो सबका करते हैं, हमारा क्यों नहीं करेंगे? हम उनसे कहते हैं हमारा न्याय दिलाएं बस हमारे भाई को।
क्या क्या का करिए कुछ न करिए।
चाची, शासन प्रशासन पे मुख्यमंत्री पे कुछ तो भरोसा रखना पड़ेगा। आप लोग अपने न्याय न्याय वाय लगा देंगे।
का राखी बच्चा जो हमारे पुतहू को उठाए ले गए तो क्या क्यों कुछ न करे। हमारे बच्चा को उठाए ले गए हमार केहू कुछ करे वरे ना। पुतहू हमार सहारा केहू न दे।
के पास कौन सा टहलेगा, अकेले अकेले, हमारा कोई सुनता है? हमारे पास कोई नहीं है।
हमार केहू सुनत उनत ना बच्चा आए आए घर घेर लिया थे मारे लागत है। अब वहीं काल पुलिस मार मार के उठाए ले गए हमारे बच्चा का। के काव करे हमार हमार केहू कुछ न करे।
किसको मार के उठा ले गए?
हमारे हमारे पुतवा का उठाए ले के जेका मार डाइन।
ज़बरदस्ती पैसे दे दिए, लाश उठा के ले गए।
हाँ।
हाँ?
हाँ।
विधायक का इंतज़ार भी नहीं किया, बॉडी उठवा ले गए।
पोस्टमार्टम पे ले गए होंगे।
हाँ ले गए थे, आधा घंटा भी नहीं रुकने दिया, बस तुरंत पुलिस आई, तुरंत बॉडी उठवा के ले चले।
हाँ, तो प्रशासन जैसे किसी का इस तरीके से अगर जान जाती है तो उसमें जल्दी पोस्टमार्टम कराना बहुत ज़रूरी है।
तो विधायक क्यों नहीं, विधायक का भी तो करना चाहिए था, रखना चाहिए ना, उनका वेट करना चाहिए था।
आ, ये तो आप कौन हैं?
मामी है।
कभी आपसे कुछ बताया था इक्षानाथ यादव ने कुछ आपको बताया था कभी?
नहीं शाम को बात हुई थी मेरा पाँच बजे।
हम्म,
तो मार्केट बाज़ार गया था बोला कि अभी मार्केट में है शाम को बात करेंगे। तो शाम को खाली मैसेज कर दिया बात नहीं किया हम इंतज़ार करते रहे। बोला आजकल हमको उलझन रहता है।
शाम को आपसे ढेर सारा बात करेंगे। बात नहीं कर पाया।
इससे पहले भी कभी झगड़ा लड़ाई हुआ हो इन लोगों के बीच में जिनके ऊपर आरोप आप लोगों ने लगाया है?
हाँ वो सब तो बताता था कि लोग मेरे पीछे पड़े हैं। मैं बोलती थी शादी करने को तो कह रहा था कि मेरे पीछे लोग पड़े हैं कब तक हम रहेंगे कब तक नहीं पहले बहनों को शादी कर दें तो अपना करेंगे।
आप लोग गांव से ही हैं? घर वाले जैसा कह रहे हैं कि प्रधानी लड़ने वाले थे वो, ये भी आरोप लगा रहे हैं इसीलिए उनको मारा गया, कुछ ज़मीनी विवाद है, क्या है सच्चाई इसमें?
हाँ सब वही सब मारे हैं राम अचल।
हम्म,
रामअचल मारे हैं।
ज़मीन के लिए
हम्म,
ज़मीन के लिए मारे हैं प्रधानी के लिए मारे हैं
प्रधानी के लिए ज़मीन।
हम्म, हम्म,
अर्जुन प्रधान ज़मीन की ताईं वो प्रधानी की ताईं। और ज़मीन की ताईं मारिन।
हम्म।
हाँ।
हाँ चाची
हम भैया ना हमार घर ही ना।
बताओ, आप गांव आप गांव से ही हैं?
नहीं हम गाँव से नहीं बहन बेटी है मुला हम ढेर बता न पाओ आपका। आपका आपका अधिकार बाटे।
देखिए अब इनके घर में वही एक कमाने वाले थे, इनकी चार बहनें हैं। अच्छा, शादी हुई है किसी के?
हमारी दो बहनें की शादी हुई है लेकिन हम क्या करेंगे?
नहीं दो जन की शादी हुई है।
हम अपने अपने घर रहेंगे कि यहाँ आएँगे? हम क्या करेंगे?
उनकी दो बहनें हैं उनकी शादी नहीं हुई है।
अभी हमारी दो बहनें हैं एक भाई है कौन हमारे हमारे अम्मा हैं इनको कौन देखेगा? कोई कमाने वाला नहीं है।
हम सब यही चाहते हैं कि उनके घर में ताला लग जाना चाहिए, लाल झंडी लग जाना चाहिए। हाँ हमें सबका सिर्फ़ इंसाफ चाहिए बस।
देखिए ये चारों बहनें यहाँ पे हैं, पागलों की तरह अपने भाई को लिए इंसाफ के लिए यहाँ पर बैठी हुई हैं। देखिए आगे क्या होता है, शासन प्रशासन तो बता रहे हैं कि उनको उठा कर ले गए हैं जिनके ऊपर इन लोगों ने आरोप लगा रहा। बाकी आप सभी लोग कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। जो हमारे देश में हमारे सूबे के मुखिया योगी आदित्यनाथ जी कहते हैं कि हमने बहुत लगाम लगाया, अपराधियों को जेल में डाला है, उनके घरों पर बुलडोज़र चलाया है, काफ़ी कम अपराध की अपराध हो रहे हैं इस वक्त। लेकिन आप ये भी कहीं ना कहीं देखा जाए तो आए दिन बहन बेटियों के साथ भी दुष्कर्म किए जा रहे हैं, लोगों को मारे जा रहे हैं। ऐसा लगता है कि जैसे अपराधियों का किसी प्रकार का कोई भय ही नहीं है। क्या सोचते हैं कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।